पानी को थोड़े मात्रा में एक जगह से दूसरे जगह ले जाना हो या इस जल को श्टोर करके रखना हो हम श्टील के बाल्टी का यूज तो करते ही हैं पर क्या कभी आपनी ये सोचने और जानने की कोशिस की है किस रोज यूज होने वाले श्टील के बाल्टी को आखिर फैक्ट्रियों में कैसे बनाया जाता होगा और जिस श्टील के plate में हम रोज खाना खाते हैं उस plate को factory में बनाया कैसे जाता होगा तो चलिए जानते और देखते हैं कि इस श्टील के plate को factory में कैसे बनाया जाता है सबसे पहले तो एक बड़े से steel seat के rollers को इस थाली बनाने वाली factory में लाया जाता है और फिर एक वरकर इस स्टील सीट रोल के छोर को एक रोलिंग मसीन में ऐसे अटका देते हैं ताकि इस मसीन के बेलन घूम कर उस सीट रोलर से एक पतली सीट को अलग कर सके और साथ ही इस सीट के छोर को यहां दूसरी मसीन में डाल देते हैं जो इस सीट को बराबर लंबाई में काट देती है फ्रेंट्स अब इस काटे गए शिल सीट्स को एक हाइडरोलिक मसीन में डालते हैं दरसल इस मसीन में उपर की ओर गोल वर चौकोर आकार वाले कई कटोरे नुमा साचे बने होते हैं अब इन्हें लाया जाता है दूसरी ओर जहां बॉर्डर को हाइडरोलिक प्रेस मसीन की मदद से बनाया जाता है सारे सीटों में ये प्रोसेस हो जाने के बाद अब इनको एक प्रेसर कटर मसीन की मदद से इसके एक्षा पार्ट को काट कर अलग कर दिया जाता है अब यहाँ एक वर्गर पत्येक सीट के धाली पर मुहर की मदद से कमपनी के नाम को लिखा जाता है और सबसे अंत में इन तयार धालीयों को एक केमिकल में डुबो कर निकाला जाता है जिससे की इसमें एक खास प्रकार की चमक आ जाती है अब इनको सुखाने के लिए एक हीटर मसीन में डाल दिये जाता है और थोड़े ही समय बाद इन चमकीली थालीयों को निकाला जाता है तो भाई साब अब गर्मा गरम खाना परोसने के लिए ये थाली हो चुकी है तयार चलिए फटाफट देख लेते हैं कि इस ऐल्मूनियम के बाल्टी यानि की बकेट को फैक्ट्रियों में कैसे बनाया जाता है सबसे पहले तो एक भट्टी में पुराने अल्मूनियम के हांडी वक कई धातूओं के टुकणों को उच्च टेंप्रिस्चर पर गला कर इनको लिक्विट फॉर्म में बदल दिया जाता है अब एक वर्कर इस गर्म लिक्विट अल्मूनियम को गोलव चौकोर साचे में डालता है अब इनको प्रेस करके एक अल्मूनियम की पतली चौकोर सीट में तफदिल कर दिया जाता है और अब यहाँ कुछ वरकर्स इस चौकोर एलमुनियम सीट को गोलाकार भाग में काटते हैं अब यहाँ इस गोलाकार सीट को एक प्रेसर मसीन की सहायता से एक बड़े पतीले के आकार में बदल दिया जाता है कुछ ऐसे अब अगले प्रोसेस में इन बकेट्स को इस मेकेनिजम में फिट करके इनको एक बाल्टी का आकार दिया जाता है कुछ इस तरह और यहाँ मसीन की मदद से इसके बहारी सतह को हलका छिला जाता है जिसे कि इस बकेट्स पर काफी ज़्यादा चमक आ जाती है और साथ इस बकेट्स में अलग-अलग तरह के डिजाइन को भी बनाया जाता है ताकि ये बकेट और भी ज़ादा एट्रेक्टिव लगे तो अब हमारी बन चुके प्यारी प्यारी एल्मूनियम की बाल्टियां अब इन बकेट्स में हैंडल को भी ये वर्कर्स लगा देते हैं तो लिजिए जी बन गई हमारी बाल्टी प्लास्टिक या फिर मेटल किस से बना बकेट सबसे अच्छा होता है हमें कमेंट में जरू बताएगा और क्यों होता है कारण भी जरू बताएगा अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी ज्यान प्राप्त हुआ हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दें क्योंकि ये बिलकुल फ्री है और ऐसे ये अच्छे अच्छी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को अभी लाल बटन दबा कर सब्सक्राइब कर दे और बैल के आइकन को दबा कर ओलक आप्शन भी सेलक्ट कर ले और यहां तक वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद अब आपके सामने दो वीडियो और देख रहे होगी दोनों वीडियो काफी ज़्यादा ही अच्छी है आप इस पर क्लिक करके देख सकते हैं